नवश्वार दोस्तों मेरा नावे दिवेश एरवल आप देखने हैं टेक्ट डूट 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 चैनल आज के इस वीडियो में हम दो प्रोसेस का कंपारिशन करने वाले हैं और दो नहीं प्रोसेसर मिंट रेंज प्रोसेसर हैं सबसे पहला स्नाप्टाग इन 450 और उसका कं जिरू करते हैं फर्स्ट अफ वाल सबसे बहुत हैं मिड रेंज फोन्स के लिए हैं हाई-end फोन्स के लिए नहीं है मिड रेंज फोन्स नहीं 5-10,000 रूपीज रियल्मी 2 जो कि है वो स्नाप्टागन 450 पर बेस्ट है और रेडमी 6 जो कि हीलियो पी 22 पर बेस्ट है अब हम ब स्नाप्राइब फोन्स के लिए नहीं पर बेस्ट है और इस इतना कम होगा उतना जादा जल्दी आप पहुच पाएंगे एक जगह से दूसरी जगह तो उतनी जल्दी प्रोसेसर ट्राइब कर पाता है और उती ही फास तरीके से वह काम करता है तो आई होप कि यहां पर आप समझ गयोंगे कि हीलियो पेंटी डू एस कंपेर तो स्नाप्राइब फोर फिफ्टी ज्यादा पॉवर्फुल है सेगिंड पॉइंट के अगर हम बात करें तो यहां पर आपको दोनों ही ऑक्ताप कोर बेसिस के प्रोसेसर है और दोनों में एक और चीज सिमिलर वह है यह कि दोनों ही कोटेक्स आम एक तरीकी के चिप होती है चोटी सी जो कि कोटेक्स पर बेस्ट होती है जो कि प्रोसेसर बनते है सिंगल सिंगल तो इसमें बहुत सारी प्रोसेसर और भी आते हैं A53, A63, A75 चिप्स के अंदर A53 पर बेस्ट हैं यह और अब आपकरेंगी कि maximum clock frequency की Snapdragon 450 जो कि Octa-Core ARM A53 पर बेस्ट है वो 1.8 GHz तक maximum frequency कर सकते हो आप उसकी और Helio P22 यहाँ पर आप maximum clock frequency कर सकते हो 2.0 GHz यहाँ पर आपको 1.8 GHz यहाँ पर आपको 2.0 GHz पर प्रोसेसर ARM Cortex A53 पर बेस्ट है तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि Helio P22 as compared to Snapdragon 450 ज्यादा powerful है उसके अलावा अगर अगले point की हम बात करते हैं तो यहाँ पर आपको किस type की RAM देखने को मिलती है Snapdragon 450 में आपको LPDDR3 RAM देखने को मिलती है जबकि Helio P22 में आपको LPDDR4X और 4 की RAM देखने को मिलती है तो यहाँ पर आपको RAM की मकाबले में भी Helio P22 ज्यादा अच्छ है उसके अलावा अगर हम GPU की बात करें हैं यहाँ ग्राफिकल प्रोसेसिंग उनिट जिसका आप यूज गेम P20 यहाँ पर GPU के मामले में Snapdragon 450 फोड़ा सा ज्यादा पाउफुल है थोड़ा सा ज्यादा पाउफुल है as compared to Helio P22 इसके अलावा और अगर हम में चीज़ों के अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको जो वीडियो कॉलिटी है वो आप 1080 पिक्सल में दोनों में रिकॉर्ट कर सकते हैं अपको 60fps तक रिकॉर्ड कर सकते हैं पर यहाँ पर हीलियो पी 22 में 30fps तक ही रिकॉर्ड कर पाएंगे डियूल कामरा दोनों में आपको 30-60 मेगा पिक्सल का कैमरा संसर आपको मिली जाएगा फ्रेंट में अब 21 मेगा पिक्सल तक आप सेंसर यूज़ करके एक फ्रे मल्टी कोर में यहाँ पर आपको हीलियो पी 22 ज्यादा अच्छे पावर और प्रोसेसिंग स्कोर देता है तो जैसा कि आप जानी जुकियोंगे अब तक और आप बात कर लेंगे हम कंक्लूजन की कि आपको कौन सा प्रोसेसर का फोन लेना चाहिए मैं वानता हूं कि स्नाप् करना चाहते हैं तो उसमें आप बैटरी कंजंक्शन उसमें बहुत अच्छा है कम बैटरी खाएगा और बैटरी एफिशिंट प्रोसेसर है उसके अलावा उसमें एया इनहेंस वीचर है जो कि स्नाप्रागिंग में नहीं है तो यहाँ पर आपको कैमरा क्वालिटी इमेज क आपको और स्क्रीन की कॉलिटी बहुत अच्छी देखने को मिलेगी एस कंपेर टू फोर्टी दोन दोन ही प्रोसेसर में एवरेज एवरेज परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा आपको खास ज्यादा फरक देखने को नहीं मेलेगा पर जीपीउ के मुकबले में कर पाता है तो आपको वीडियो अच्छी तरह समझ में आगी हो कि अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसी इंट्रेसिंग वीडियो देखने के लिए नोटिफिक्शन बैल आइकन को भी दबा दें जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिक्शन मिलती रहे चैनल पे गिववे चल रहा है जिसका लिंक को आपको अब आई बटन में मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में जाके भी आप चेक आउट कर सकते हैं आपको कुछ नहीं है आपको जाके गिववे कर एका रहा है ऑर कर डो में जापक करुछ रहा है को कवर्शन मिल नहीं है जाएगा तर चक्त अल रहा है की बटनी लाओे आता रहीं है जाएगा है